नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ खन्ना और आप देख रहे हैं Tipss4Health। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि तांबे के बर्तन में रखा हुआ पानी पीने से हमारे शरीर में क्या-क्या लाभ होते हैं, किन लोगों को इसका प्रयोग करना चाहिए तथा इस पानी से हमारे शरीर की ऐसी कौन-कौन सी बीमारियां हैं जिससे ये हमारे शरीर का बचाव करता है। तो दोस्तों, जानकारी शेयर करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि हम लेकर आते हैं आपके स्वास्थ्य से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियां। तो दोस्तों, हमारा शरीर जो है वो कुल मिला के 18 धातुएं ऐसी हैं जिससे मिलकर बना हुआ है, जैसे सोना, चांदी, लोहा इत्यादि। ऐसी 18 धातुएं हैं जिनसे ये हमारा शरीर मिलकर बना हुआ है और उनमें से तांबा या कॉपर एक ऐसी धातु है जो हमारे शरीर में बहुत ही अहम भूमिका निभाती है। तो दोस्तों, अगर हमारे शरीर में कॉपर या तांबे की कमी हो जाती है तो हमारे शरीर को बहुत सी ऐसी दिक्कतें हैं जिनका सामना करना पड़ता है और हमारा ध्यान बिल्कुल उस तरफ नहीं जाता, क्योंकि हमारे, हमें, हमें जो है सही जानकारी नहीं होती, ना कोई हमें बताता है कि आपके शरीर में कॉपर की भी कमी हो सकती है और हमारा ध्यान भी बिल्कुल उस तरफ नहीं जाता है और हम तरह-तरह के ऐसे उपाय करने लगते हैं जिससे हमारे शरीर को लाभ मिल सके और हमारा शरीर फिर से स्वस्थ हो सके। लेकिन ये छोटा सा प्रयोग जो कि हम आपको बताने जा रहे हैं उस तरफ बिल्कुल नहीं ध्यान जाता और अगर ये छोटा सा प्रयोग कर लिया जाए तो हमारे शरीर में तांबे की कमी बिल्कुल नहीं होगी और उस तांबे की कमी की वजह से हमारे शरीर को जिन जिन रोगों का सामना करना पड़ता है उन रोगों से भी हमें बहुत ही आसानी से छुटकारा मिल जाएगा। तो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि तांबे के बर्तन में रखा हुआ पानी पीने से हमारे शरीर को कौन-कौन से लाभ होते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको करना यह है कि आपको मार्केट से तांबे का जग लाना है, उसमें रात में जग में पानी भर के आपको रात भर रख देना है और पानी को ढक कर रखना है और अपने शरीर जहां पर आप सोते हैं उससे थोड़ी दूर रखना है, ज़्यादा पास आप अपने शरीर के ज़्यादा पास में नहीं रखना है, अपने शरीर से काफ़ी थोड़ी दूर रखना है। और जब आप सुबह उठें तो बिना कुल्ला किए, मतलब आप शौच इत्यादि कहीं नहीं जाएंगे, सबसे पहले आपको जो काम करना है वो इस जग में जो पानी रखा हुआ है उस पानी को कम से कम 2 गिलास पानी आपको पीना है। अब ये पानी पीने के बाद आप जो भी दैनिक क्रियाएं करते हैं, शौच इत्यादि वगैरह, वो आप कर सकते हैं। तो दोस्तों, केवल ये छोटा सा प्रयोग है कि तांबे के बर्तन में रखा हुआ पानी आपको सुबह-सुबह पीना है खाली पेट, ठीक है, और आपके शरीर में ऐसे ऐसे परिवर्तन होंगे कि आपको खुद महसूस होने लगेगा कि हाँ, वास्तव में हमारे शरीर में बहुत से परिवर्तन हो रहे हैं और हमारे जो शरीर में, अ, छोटी-मोटी बीमारियां थी उनसे हमें छुटकारा मिल जाता है। तो दोस्तों, पहली चीज़ हम आपको ये बता दें कि तांबे के बर्तन में रखा हुआ पानी पीने से सबसे बड़ा ऐसा कौन सा रोग है जिससे हमें छुटकारा मिलता है। तो दोस्तों, सबसे बड़ा जो रोग है वो है हमारे बालों की समस्या। दोस्तों, अगर हमारे शरीर में कॉपर की कमी हो जाती है तो हमारे शरीर में जो हमारे शरीर में जो सिर में जो बाल हैं वो जो है कम होने लगते हैं और गिरने लगते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, उनका पोषण खत्म हो जाता है। और हमारा ध्यान बिल्कुल उस तरफ नहीं जाता कि हो सकता है कि ये तांबे की कमी की वजह से बाल टूट रहे हों। और हम बहुत से तरह तरह के प्रयोग करते हैं बालों की समस्या से छुटकारा पाने के लिए। जैसे हम जो है कोई भी प्रयोग जो लोग बता देते हैं हमको, वो प्रयोग हम करने लगते हैं, लेकिन हमारा ध्यान कॉपर की तरफ नहीं जाता कि शायद कॉपर की भी कमी हो सकती है, इस वजह से हमारे बाल की ये समस्या उत्पन्न हो रही है। तो दोस्तों, अगर आपको बालों की झड़ने की समस्या है या बालों का रूखापन की समस्या है या बाल असमय सफ़ेद हो रहे हैं, तो आप इस पानी का प्रयोग करिए और आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। और दोस्तों, दूसरी चीज़, अगर आपकी आँखों में कोई समस्या है, आपकी आँखों में धुंधलापन है या आपकी रोशनी कम हो गई है आँखों की, तो इसमें भी इसका बहुत ही अच्छा प्रयोग होता है और अगर आप ये प्रयोग करेंगे तो काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आपको आँखों की समस्या में भी मिलेगा। और दोस्तों, सबसे बड़ी चीज़, ये हमारे पेट का जो पाचन संस्थान है, इसको बहुत ही मजबूत कर देता है। हमारी जो पेट की तरह तरह की समस्याएं हैं, जैसे कब्ज है इत्यादि, बहुत सी ऐसी समस्याएं होती हैं पेट की, जिससे हमें ये छुटकारा दिलाता है। और इसके रेगुलर प्रयोग करने से, मतलब दो से तीन महीने अगर हम आप ये प्रयोग कर लेते हैं, तो हमारे पेट की हर प्रकार की समस्या, बड़ी से बड़ी समस्या से हमें छुटकारा दिला देता है। और दोस्तों, अगर हमारा पेट स्वस्थ रहेगा तो हमारे शरीर में बहुत से ऐसे रोग हैं जो हमें लगेंगे ही नहीं, क्योंकि हमारा पेट स्वस्थ है तो हमारा शरीर पूरा स्वस्थ है। अब बात करते हैं कि किन लोगों को तांबे के बर्तन में रखा हुआ पानी पीना चाहिए और किन लोगों को नहीं पीना चाहिए। दोस्तों, अगर आपके शरीर में कोई गंभीर समस्या है, जिसका अगर आपको इलाज चल रहा है, कोई बहुत ही गंभीर समस्या है पेट से संबंधित, तो आपको तांबे के बर्तन में रखा हुआ पानी पीने से अवॉइड करना चाहिए, ठीक है। और अगर आपको ऐसी कोई समस्या नहीं है, आपके शरीर में थोड़ा रूखापन है या आपके बालों में किसी प्रकार की समस्या है या आपकी आँखों की समस्या है, आँख की रोशनी कमज़ोर हो गई है या पेट में कब्ज रहता है, पेट ठीक से साफ नहीं होता, उस समस्या में आप ये प्रयोग आप कर सकते हैं। और दो से तीन महीने ही आपको ये प्रयोग करना है, फिर एक महीने का गैप करना है, उसके बाद फिर इस प्रयोग को आप पुनः प्रयोग कर सकते हैं। क्योंकि होता क्या है कि अगर हम ये प्रयोग लगातार करते जाते हैं तो हो सकता है हमारे शरीर में तांबे की अधिकता हो जाए। तो दोस्तों, तांबे के शरीर में धातुओं की अधिकता की वजह से भी हमारे शरीर में कई रोग होते हैं। इस वजह से हमारे शरीर का जो संतुलन है उसे बना कर रखना है और तांबे की जितनी भी मात्रा हमारे शरीर को चाहिए उतनी मात्रा हमारे शरीर को मिलने के बाद इस प्रयोग को कम कर देना चाहिए, मतलब एक डेढ़ महीने के लिए रोक देना चाहिए, पुनः इस प्रयोग को करना स्टार्ट कर देना चाहिए। दोस्तों, अगर ये प्रयोग आप रेगुलर करेंगे तो हमारे शरीर में किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी। छोटी मोटी जैसे आपके चेहरे में झुर्रियाँ वगैरह भी अगर पड़ गई हैं तो उससे भी हमारे शरीर को ये छुटकारा दिलाता है और चेहरे का रंग साफ करने में काफ़ी मदद करता है।
तो दोस्तों, आशा करता हूं कि आपको हमारे द्वारा बताई गई जानकारी समझ में आ गई होगी। अगर आपको ये आ, किसी भी प्रकार की समस्या है तो आप तरह तरह के उपयोग करने से अच्छा आप ये प्रयोग करिए। हो सकता है दो से तीन महीने के लिए छोटे से प्रयोग करने से आपके शरीर की जो दिक्कतें हैं वो दूर हो जाए और आपको अच्छा परिणाम देखने को मिले। तो दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा बताई गई जानकारी पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और अगर कोई समस्या आपको है तो कमेंट में प्लीज़ हमें बताएं, हम उस कमेंट का ज़रूर से ज़रूर आंसर देंगे और आपकी समस्या से आपको छुटकारा दिला देंगे। तो दोस्तों, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए। नमस्कार।